PM Modi आज और कल यानी 21 नवंबर को पुलिस मुख्यालय लखनऊ में डीजीपी और आईजीपी के छप्पनवें सम्मेलन में भाग लेंगे और शुक्रवार को केंद्रीय गृह मंत्री amit shah ने सम्मेलन का उद्घाटन किया था और आज और रविवार को प्रधानमंत्री narendra modi इस बैठक में शामिल होंगे और उनके आदेश पर पहली बार यह सम्मेलन हाइब्रिड तरीके से हो रहा है और जिसके लिए देश भर के करीब 100 सीनियर आईपीएस अफसर लखनऊ पहुंचे और जबकि करीब 150 अफसर वर्चुअल तरीके से जुड़ेंगे और राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के डीजीपी और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों और केंद्रीय पुलिस संगठनों के प्रमुख लखनऊ में कार्यक्रम स्थल पर उपस्थित होकर भाग लेंगे और जबकि आमंत्रित व्यक्ति आईबी, एसआईबी मुख्यालय में सैंतीस विभिन्न स्थानों से वर्चुअल तौर पर इसमें भाग लेंगे और सम्मेलन में साइबर अपराध, डेटा गवर्नेंस, आतंकवाद विरोधी चुनौतियों, वामपंथी उग्रवाद, मादक पदार्थों की तस्करी में उभरते रुझान, जेल सुधार सहित कई मुद्दों पर चर्चा होगी। और पीएम मोदी ने साल 2014 से डीजीपी सम्मेलन में गहरी दिलचस्पी ली है और पहले की प्रतीकात्मक उपस्थिति के विपरीत वे सम्मेलन के सभी सत्रों में भाग लेकर स्वतंत्र और अनौपचारिक चर्चा को प्रोत्साहित करते, जिससे शीर्ष पुलिस अधिकारियों को देश को प्रभावित करने वाले प्रमुख नीति निर्धारण और आंतरिक सुरक्षा से जुड़े मुद्दों पर सीधे प्रधानमंत्री को जानकारी देने का अवसर मिलता है। और पीएम मोदी के दृष्टिकोण के अनुसार 2014 से वार्षिक सम्मेलन को दिल्ली से बाहर आयोजित किया गया, जिसे परंपरागत रूप से दिल्ली में आयोजित किया जाता था और इसमें साल 2020 का डीजीपी सम्मेलन एक अपवाद है, जिसे वर्चुअल तौर पर आयोजित किया गया था। और सम्मेलन को 2014 में गुवाहाटी में और 2015 में डोडो कच्छ की खाड़ी और 2016 में राष्ट्रीय पुलिस एकेडमी और हैदराबाद में और 2017 में बीएसएफ एकेडमी टेकनपुर और 2018 में केवड़िया और 2019 में आईआईएसईआर पुणे में आयोजित किया गया था। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कोरोना संक्रमण अब काबू में और दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य विभाग द्वारा साझा किए गए आंकड़ों के अनुसार शुक्रवार को कोविड 19 के तीस हजार मामले सामने आए और वहीं शून्य दशमलव शून्य पांच प्रतिशत की पॉजिटिविटी दर के साथ दिल्ली में शून्य मृत्यु दर्ज की गई है और राजधानी में कोरोना वायरस मामलों की कुल संख्या चौदह लाख चालीस हजार छह सौ पांच थी और इनमें से चौदह दशमलव पंद्रह लाख से ज्यादा मरीज ठीक हो चुके हैं। और वहीं दिल्ली में संक्रमण से मरने वालों की संख्या पच्चीस हजार पिचानवे। और वहीं आपको बता दें कि इस महीने शहर में अब तक कोविड 19 से चार मौतें हुई हैं और 12 नवंबर को दो और 14 नवंबर और 15 नवंबर को एक एक और दिल्ली में अक्टूबर में संक्रमण से चार और सितंबर में पांच लोगों की मौत हुई थी।
स्वास्थ्य विभाग के बुलेटिन में ये कहा गया कि एक दिन पहले संक्रमण का पता लगाने के लिए कुल छप्पन हजार छह सौ नवासी टेस्ट और छियालीस हजार नौ सौ तीस आरटीपीसीआर टेस्ट और नौ हजार सात सौ उनसठ रैपिड एंटीजन टेस्ट किए गए। और आपको बता दें कि गुरुवार को शून्य दशमलव शून्य आठ प्रतिशत की सकारात्मकता दर के साथ कुल सैंतालीस ताजा कोविड मामले दर्ज किए गए थे। और दिल्ली मंत्रिमंडल ने हाल ही में स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करने और कोरोना वायरस महामारी से निपटने के लिए अपनी क्षमता बढ़ाने के लिए एक हजार पाँच सौ चौवालीस करोड़ रुपए के बजट को मंजूरी भी दी थी। और वहीं दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने हाल ही में कहा था कि चिकित्सा बुनियादी ढांचे में सुधार किया जा रहा है और शहर में महामारी की तीसरी लहर से निपटने के लिए कोविड नाइन्टीन रोगियों के लिए समर्पित सैंतीस हजार बेड स्थापित किए जा रहे हैं। साउथ दिल्ली पुलिस के स्पेशल स्टाफ की टीम ने हाईटेक लग्जरी गाड़ियां चुराने वाले इंटर state गैंग का पर्दाफाश किया और पुलिस ने इस गैंग के पास से चोरी की गई 21 लग्जरी गाड़ियां बरामद की है और चार ऑटो लिफ्टर्स को गिरफ्तार किया। और पुलिस के मुताबिक गैंग का सरगना शारिक हुसैन उर्फ सट्टा है, जो दुबई से गैंग को ऑपरेट कर रहा था और ये गैंग मणिपुर, मेरठ और इंदौर में सक्रिय था। और पुलिस ने कार चोरी के आरोप में आबिद, जॉनसन, आशिफ और सलमान को गिरफ्तार किया। और गाड़ियों की बरामदगी के बाद लाजपत नगर का रहने वाला एक बच्चा बार-बार पुलिस को thank you कह रहा है और इसके वजह से बच्चे के पापा और उसकी फेवरेट क्रेटा कार चोरी हो गई थी। उसके बाद ये बच्चा सदमे में था। अब जब दिल्ली पुलिस ने कार को बरामद किया तो बच्चा खुशी का ठिकाना ही नहीं है और वजह है कि बच्चा बार-बार पुलिस को शुक्रिया अदा कर रहा है। दरअसल साउथ वेस्ट दिल्ली जिले में लग्जरी कार चोरी होने की वारदात बहुत ज्यादा बढ़ गई है और इसके बाद एक कई लग्जरी गाड़ियां साउथ वेस्ट जिले से चोरी हो रही थी। और तीन अक्टूबर को मोहम्मद इखलाक नाम के एक शख्स ने शिकायत दी थी कि उसने अपनी फॉर्च्यूनर कार सफदरजंग एनक्लेव में पार्किंग में खड़ी की थी और वो कार चोरी हो गई थी। ये सिर्फ एक ही मामला नहीं था, बल्कि कार चोरी के ऐसे मामले लगातार पुलिस को मिल रहे थे। अब मामले के गंभीरता को देखते हुए आला अधिकारियों ने इस मामले की जांच साउथ वेस्ट जिले के स्पेशल स्टाफ को दी, क्योंकि गाड़ियां चोरी होने का पैटर्न एक जैसा ही था। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू आज करतारपुर साहिब जाएंगे और सिद्धू के साथ पंजाब के उप मुख्यमंत्री ओपी सैनी, कैबिनेट मंत्री राजा वड़िंग और प्रगट सिंह अरुणा चौधरी, पंजाब कांग्रेस के प्रभारी हरीश चौधरी, कार्यकारी अध्यक्ष संगत सिंह गिलजियां, कुलजीत सिंह जीरा समेत कई अन्य विधायक भी आज करतारपुर के दौरे पर जाएंगे। और वहीं आपको बता दें कि कांग्रेस पार्टी की ओर से केंद्र सरकार को 50 लोगों की सूची भेजी गई थी और इन नामों को तीन हिस्सों में बांटकर करतारपुर साहिब जाने की इजाजत दी गई थी। और इससे पहले राज्य के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी के साथ दो कैबिनेट मंत्री मनप्रीत बादल और विजेंद्र सिंगला के अलावा कुछ विधायक पाकिस्तान में करतारपुर साहिब गुरुद्वारा माथा टेकने गए थे। और वहीं आपको बता दें कि करतारपुर साहिब गुरुद्वारा सिखों के लिए आस्था और सबसे पवित्र स्थल है और कुछ महीनों बाद पंजाब में विधानसभा चुनाव होने, ऐसे में राजनीतिक पार्टियां इस मौके को भुनाने में पीछे नहीं रहना चाहते। कांग्रेस के अलावा बीजेपी और आम आदमी पार्टी के नेता भी जल्द से जल्द करतारपुर साहिब गुरुद्वारा पहुंचकर अपनी हाजिरी दर्ज करवाना चाहते हैं। और गौरतलब है कि गुरु पर्व से पहले पंजाब के नेताओं की जुबान पर करतारपुर कॉरिडोर का ही जिक्र था और सीएम चन्नी, नवजोत सिंह सिद्धू और कैप्टन अमरिंदर सिंह पीएम मोदी से इस कॉरिडोर को खुलवाने की मांग कर रहे थे। और वहीं बीजेपी के नेताओं ने करतारपुर कॉरिडोर को खुलवाने के लिए पीएम मोदी और amit shah से दिल्ली पहुंचकर मुलाकात भी की थी। बीजेपी नेताओं ने मांग की थी कि जल्द से जल्द करतारपुर कॉरिडोर को खोला दिया जाए।